हेलो बच्चों, आई होप कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी तरीके से चल रही होगी दोस्तों। तो यहाँ पे एक डाउट लेकर के यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ दोस्त, जिसमें कि क्या बोला जा रहा है, कोई कॉर्नॉट heat pump है जो कि क्या काम कर रहा है बेटा, एटमॉस्फेयर से हीट को सक कर रहा है और हमारे कहाँ पे डिलीवर कर दे रहा है बेटा, कि हमारे रूम के अंदर डिलीवर कर दे रहा है, जिससे कि हम लोग क्या मेंटेन कर पा रहे हैं, हाई टेम्परेचर को मेंटेन कर पा रहे हैं। क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। A Carnot heat pump absorb heat from the atmosphere at 10 degree centigrade and supplied it to a room maintained at 25 degree centigrade. A temperature difference of 5 degrees centigrade exists between the working fluid and the atmosphere at one hand and the required room temperature on the other hand. If the heat pump consume 1 kilowatt power, the heat delivered to the room will be. मतलब क्या है कि जो heat pump है आइडली तौर पे हमारा 10 और 25 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में काम करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है डियर? क्योंकि हीट ट्रांसफर के लिए अगर ऐसा ही हम लोग करेंगे तो हीट ट्रांसफर नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से थोड़ा सा टेम्परेचर डिफरेंस हमको लेना पड़ता है ताकि हम लोग रूम को क्या कर सके बेटा, ये रूम को एक प्रॉपर टेम्परेचर पे मेंटेन कर सके for the heat transfer purpose. क्योंकि अगर टेम्परेचर डिफरेंस होगा ही नहीं तो हीट का ट्रांसफर होगा ही नहीं। अच्छा, जब हीट का ट्रांसफर होगा नहीं तो मेरा क्या heat pump प्रॉपर तरीके से काम कर पाएगा? तो बिल्कुल नहीं काम कर पाएगा। दैट्स वाई यहाँ पे पाँच डिग्री सेंटीग्रेड का क्या लिया जा रहा है बेटा, मार्जिन लिया जा रहा है, या आप बोल सकते हो for the heat transfer purpose हम लोग टेम्परेचर का डिफरेंस ले रहे हैं ताकि हम लोग क्या कर सके बेटा, ताकि हम लोग हीट का ट्रांसफर होने दे सकें और हमारा heat pump प्रॉपर तरीके से काम कर सके। अच्छा, heat pump कितना वर्क कंज्यूम कर रहा है फॉर दिस पर्पज, तो हमारा ये एक किलोवाट का वर्क कंज्यूम कर रहा है। तो हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे ये पूछा जा रहा है कि जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे रूम है वहां पे कितना हीट डिलीवर्ड हो रहा है, कितना हीट हमारा क्या हो रहा है बेटा, डिलीवर्ड हो रहा है। अच्छा, पंप है कि रेफ्रिजरेटर है नहीं पता है तो क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि यहाँ पे heat pump है, इसको कैसा ट्रीट करना है बेटा, heat pump के जैसा ट्रीट करना है। अच्छा, तो हमारा डिजायर्ड इफेक्ट क्या है बेटा, हमारा desired effect nothing but heating effect है। यहाँ पे कूलिंग इफेक्ट नहीं लिया जाएगा, यहाँ पे क्या लिया जाएगा बेटा, हीटिंग इफेक्ट लिया जाएगा, क्योंकि heat pump के केस में हमारा डिजायर्ड इफेक्ट क्या होता है बेटा, तो हीटिंग इफेक्ट होता है। तो चलो अच्छा समझते हैं COP, COP nothing but, COP nothing but हमारा heat pump के केस में क्या हो जाएगा बेटा, COP heating effect, heating effect upon work input हो जाएगा, अपॉन वर्क इनपुट हो जाएगा। चलो अच्छा, कॉर्नॉट साइकिल है बेटा, कॉर्नॉट साइकिल कभी भी कॉर्नॉट साइकिल हो बेटा, वहां पे लोअर टेम्परेचर और हायर टेम्परेचर दो टेम्परेचर होते हैं। तो सपोज कर लेते हैं कि ये हमारा heat pump Carnot heat pump है, जिसका हायर टेम्परेचर की वैल्यू कितनी दे रखी है दोस्त, हायर टेम्परेचर की वैल्यू जहां पे भी रूम को मेंटेन करके रखना है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड दे रखी है, ठीक है। अच्छा, बीच में हम क्या लगा दे रहे हैं बेटा, एक heat pump लगा दे रहे हैं, heat pump लगा दिए। अच्छा, ये heat pump कहां से कनेक्टेड होगा, लोअर टेम्परेचर रिजर्वायर के साथ कनेक्ट होगा, या अपन बोल सकते हैं कि हमारा एटमॉस्फेयर होगा। अच्छा, लोअर टेम्परेचर की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो 10 डिग्री सेंटीग्रेड दे रखी है। आप लोग क्वेश्चन में एक बार अगेन जाकर के क्या कर सकते हो बेटा, देख सकते हो, चेक कर सकते हो। अच्छा, heat pump में मैं वर्क इनपुट कितना दिया हूं, तो वर्क इनपुट मैंने दिया है वन किलोवाट। हीट इनपुट हमारा वर्क इनपुट कितना है दोस्त, तो वन किलोवाट है, वन किलोवाट। ओके, यहां तक सभी को क्लियर होंगी चीजें। लेकिन क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट ये किया है कि बेटा फाइव डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस दोनों तरफ लिया है, मतलब जहां पे मैं हीट डिलीवर कर रहा हूं वहां पे भी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है, और जहां पे मैं क्या कर रहा हूं डियर, हीट को ले रहा हूं, एब्जॉर्ब कर रहा हूं, वहां पे भी मेरा फाइव डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है। अच्छा, ये तो जनरल हो गया। थोड़ा सा मैं इसको और देखना दिखाता हूं बेटा कि यहां पे किस तरीके से फाइव डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को आप लोग समझ सकते हो। अच्छा, heat pump में क्या क्या डिवाइसेस लगे होंगे बेटा? एक हमारा डिवाइस लगा होगा इवेपोरेटर, इवेपोरेटर। अच्छा, ये हो गया बेटा आपका इवेपोरेटर। इवेपोरेटर क्या काम करता है बेटा? हीट को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। फिर उसके बाद क्या लगा रहता है बेटा? तो हमारा कंप्रेसर लगा रहता है। अच्छा, कंप्रेसर क्या करता है बेटा? उस वर्किंग फ्लूइड को हमारा कंप्रेस करता है। ये हो गया बेटा कंप्रेसर। ओके, अच्छा, उसके बाद हमारा क्या लगा रहेगा बेटा? कंडेंसर लगा रहेगा। सिंपली हमारा क्या लगा रहेगा बेटा? कंडेंसर लगा रहेगा, कंडेंसर लगा रहेगा। और उसके बाद एक्सपेंशन वॉल के थ्रू हम लोग एक्सपेंड कर सकते हैं, और उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा बेटा, कुछ इस तरीके से हमारी साइकिल कंप्लीट हो जाएगी, है ना। कुछ इस तरीके से आपकी साइकिल रन करती है, ठीक है। तो यहां पे आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, जो इवेपोरेटर, चूंकि हमको, हम जो हीट ले रहे हैं बेटा वो कहां से ले रहे हैं, टेन डिग्री सेंटीग्रेड से ले रहे हैं। अच्छा, इवेपोरेटर कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे होगा? चूंकि हमारा यहां पर जो एम्बिएंट का कंडीशन दिया गया है वो कितना दिया गया है बेटा, ten degree centigrade. Heat evaporator heat तभी एब्जॉर्ब करेगा जब ये टेम्परेचर कितना हो बेटा, टेन डिग्री सेंटीग्रेड से कम ही हो, तभी तो हमारा इवेपोरेटर क्या करेगा, हीट को एब्जॉर्ब करेगा। दैट मींस कि अगर टेन डिग्री सेंटीग्रेड से कितना कम होना चाहिए, क्वेश्चन में दिया गया है फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, तो इवेपोरेटर का टेम्परेचर कितना होगा बेटा, इवेपोरेटर का टेम्परेचर होगा फाइव डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक है। अच्छा, चूंकि कंडेंसर कहां पे लगा है बेटा, कंडेंसर हमारा लगा है बेटा हायर टेम्परेचर रिजर्वायर के आसपास। इसी को चीज को मैंने इस जो heat pump लगाया हुआ है बेटा, इसको डायग्राम को मैं यहाँ पे आप लोगों के सामने दिखा रहा हूं, तो इसको देखिए और समझिए मैं कि मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। ओके, तो यहां पे मैंने क्या बोला कि जो कंडेंसर है, कंडेंसर को हायर टेम्परेचर रिजर्वायर के साथ अगर मैं लिंक करूं तो यहां पे अगर 25 डिग्री सेंटीग्रेड का हायर टेम्परेचर रिजर्वायर है या मेरा रूम है, तो अगर मेरा कंडेंसर का भी टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तो क्या हीट का फ्लो होगा? नहीं होगा। अच्छा, चूंकि मुझे हीट को क्या करना है, रिजेक्ट करना है, अगर हीट का रिजेक्ट अगर मुझे करना है, दैट मींस कि हीट को बाहर निकालना है कंडेंसर से, तो कंडेंसर का टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए या रूम का टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए? सबसे पहले आप लोग यही बताओ।
चूंकि हमारी हीट हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ फ्लो करती है, दैट्स वाई मैं बोल सकता हूं कि कंडेंसर का टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए। ज्यादा होना का मतलब क्या है, रूम से कितना ज्यादा होना चाहिए बेटा, 5 डिग्री सेंटीग्रेड। क्वेश्चन में बोला गया है कि रूम से कितना ज्यादा होना चाहिए बेटा, 5 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर डिफरेंस है। तो अगर 25 में मैं 5 जोड़ता हूं तो मुझे कितना मिल जाएगा बेटा, 30 डिग्री सेंटीग्रेड मिल जाएगा क्या, 30 डिग्री सेंटीग्रेड मुझे मिल जाएगा क्या, तो बिल्कुल मिल जाएगा। अच्छा, अब मुझे लगता है कि आप लोग को जितना क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जितनी भी जानकारी होनी चाहिए वो आप लोग सभी लोगों के पास है। अच्छा, चूंकि हमारा क्या है बेटा कि हीटिंग इफेक्ट और वर्क इनपुट, वर्क इनपुट तो हमको गिवन है कि हमारा कितना है, ठीक है। वर्क इनपुट हमको क्या है बेटा पता है कि हमारा वर्क इनपुट कितना है। अगर मैं कॉर्नॉट साइकिल की COP की मैं बात करूं, कॉर्नॉट साइकिल की COP की मैं बात करूं, तो COP of Carnot cycle that means कि heat pump की अगर मैं बात करूं तो हीटिंग इफेक्ट कितना कौन सा है बेटा, तो हायर टेम्परेचर है, टीएच है, लेकिन ये एक्चुअली में इतना नहीं है बेटा। यहाँ पे कंडेंसर किसके बीच में काम कर रहा है, 30 डिग्री सेंटीग्रेड, तो हायर टेम्परेचर कितना हो जाएगा दोस्त, तो हमारा 30 यानी 273 प्लस 30, 273 प्लस 30 डिग्री सेंटीग्रेड मैं क्या, क्या कर सकता हूँ बेटा, ऐड कर सकता हूँ क्या, 273 प्लस 30 यहाँ पे ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा बेटा, केल्विन में मुझे टेम्परेचर मिल जाएगा, डिवाइडेड बाई, डिवाइडेड बाई क्या कर दूं बेटा, तो 30 माइनस twenty five, sorry, thirty minus five degree centigrade कर दूं, तो 30 माइनस 5 करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, 30 माइनस 5, तो ये हमारा क्या हो जाएगा बेटा, वर्क इनपुट हो जाएगा। और अगर आप लोग इसको सॉल्व करते हो तो three zero three, 303 डिवाइड बाई 25 यही होगा। और 25 से अगर आप लोग डिवाइड करते हो तो मुझे कितना वैल्यू मिल जानी चाहिए बेटा, ट्वेल्व, ट्वेल्व, 12.1 के आसपास ये वैल्यू मिलेगी COP की, 12.1 के आसपास ऐसे कुछ समथिंग वैल्यू आनी चाहिए बेटा। तो COP हमारी कितनी आ गई है, COP हमारी आ गई 12.1, ऐसी कुछ समथिंग आ जाएगी। अच्छा, क्या यही मेरी COP, क्या यही मेरी COP, COP is nothing but, मैंने लिखा था बेटा heating effect, heating effect divide by work input होता है। अच्छा, मुझे हीटिंग इफेक्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, तो हीटिंग इफेक्ट क्या हो जाएगा, heating effect is nothing but COP into work input, into work input कर सकता हूं। तो COP कितनी है बेटा, COP हमने अभी भी Calculate की है 12.1 इंटू वर्क इनपुट कितना है, वर्क इनपुट हमको क्वेश्चन में गिवन था 1 किलोवाट। अच्छा, अगर इन दोनों को सॉल्व कर लेता हूं तो मुझे कितना मिल जाएगा बेटा, 12.1 किलोवाट का मैं क्या कर रहा हूं बेटा, हीट डिलीवर कर रहा हूं। 12.1 किलोवाट का मैं हीट क्या कर रहा हूं दोस्त, तो डिलीवर कर रहा हूं। चलिए देखते हैं कोई ऑप्शन हमको यहाँ पे मिल रहा है क्या, बिल्कुल मिल रहा है। पहला ही ऑप्शन आपका क्या है बेटा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। पहला ही ऑप्शन आप लोगों का क्या हो जाएगा दोस्त, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
कैसे मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया? यहाँ पे क्वेश्चन में एक ही सिर्फ ट्विस्ट था ये कि temperature difference of 5 degree centigrade exist between the working fluid and the atmosphere at the one hand, अच्छा, and the required room temperature on the other hand. तो इसी 5 डिग्री सेंटीग्रेड का जो टेम्परेचर का डिफरेंस था, इसी चीज को मैंने यहाँ पे यूज किया है। कैसे यूज किया है बेटा? क्योंकि हीट का ट्रांसफर कैसे हो सकता है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ हो सकता है। इवेपोरेटर तभी हीट को एब्जॉर्ब करेगा जब उसका टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर से कम हो। कंडेंसर तभी उस हीट को डिलीवर कर पाएगा डियर या डिस्चार्ज कर पाएगा जब उसका टेम्परेचर रूम के टेम्परेचर से क्या हो दोस्त, ज्यादा हो। तो कितना ज्यादा हो कितना कम हो बेटा, 5 डिग्री सेंटीग्रेड दोनों तरफ डिफरेंस दिए गए थे। दैट्स वाई 10 डिग्री सेंटीग्रेड ना होकर के यहाँ पे कितना होगा बेटा, 5 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। और यहाँ पे 25 डिग्री सेंटीग्रेड ना होकर के यहाँ पे कंडेंसर का टेम्परेचर कितना होगा बेटा, 30 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। चूंकि साइकिल, चूंकि साइकिल हमारा heat pump किस किस टेम्परेचर के बीच में काम कर रहा है बेटा, 30 और 5 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में काम कर रहा है, तो मैं इस टेम्परेचर को नहीं लूंगा, इन 25 और 10 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर को नहीं लूंगा। क्यों नहीं लूंगा? क्योंकि मेरा कंप्रेसर, जब कंप्रेसर 25 और 10 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में नहीं काम कर रहा है, मेरा कंप्रेसर काम कर रहा है बेटा 30 डिग्री सेंटीग्रेड और 5 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में काम कर रहा है एक्चुअली में। दैट्स वाई मैं इन दोनों टेम्परेचर को लूंगा, ना कि इन दोनों टेम्परेचर को लूंगा। आई होप कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं।